नमस्कार, कार्यक्रम देखने वाले सभी दर्शकों का हम अपने कार्यक्रम में स्वागत करते हैं। दोस्तों, हम सब की एक आदत होती है कि जब हमारे सामने समस्या बहुत बड़ी हो जाती है तब हम उसके समाधान की तरफ भागते हैं और ऐसी परिस्थिति में कई बार हमें बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। वो कहते हैं ना, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। यही आदत हमारे लिए कई बार घातक सिद्ध हो सकती है। हमारे स्वास्थ्य संबंधी ऐसी बहुत सी बीमारियां हैं, ऐसी बहुत सी समस्याएं हैं जिसमें असावधानी की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। एड्स, जी हाँ, एड्स भी एक ऐसी ही बीमारी है। यह एक ऐसी गंभीर समस्या है जिसके बारे में हर व्यक्ति बात करने से कतराता है। हमारे समाज में इसके प्रति बहुत सारी भ्रांतियां हैं, हमारे मन में भी बहुत सारी भ्रांतियां हैं जो केवल जागरूकता से ही दूर की जा सकती हैं। इसीलिए आज हम चर्चा करेंगे एड्स के बारे में, क्या-क्या इसके लक्षण हैं, क्या-क्या इसके कारण हो सकते हैं और कैसे इससे बचा जा सकता है, क्या-क्या हमें सावधानियां बरतनी चाहिए। आपको खुलकर बात करने की ज़रूरत है, तभी हम समाज में और पूरे देश में एड्स के प्रति जागरूकता ला सकते हैं। इन्हीं सब बातों पर आज हम परिचर्चा करेंगे और इस चर्चा में भाग लेने के लिए आज हमने ख़ास तौर पर इनवाइट किया है Dr Sushil Garg जी को, जो कि जिला एचआईवी नोडल अधिकारी हैं सिविल हॉस्पिटल हिसार में, और इन्हीं के साथ हैं Balkar Singh ji, AIDS counsellor civil hospital Hisar में। आप दोनों का हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, आपसे कार्यक्रम की शुरुआत करना चाहेंगे कि मैं पूछना चाहूँगी कि एड्स के बारे में जो लोगों की विचारधारा है वो आप किस प्रकार से ऑब्जर्व करते हैं? आप नोडल ऑफिसर हैं एड्स के, एचआईवी के, तो जो एक जनरल ऑब्जर्वेशन है, धारणा है लोगों के दिमाग की, मैं उसके बारे में जानना चाहूँगी।
सभी सुनने वाले दर्शकों को नमस्कार। अंजू जी, आपने ठीक कहा, एड्स का जो पहला केस विश्व में मिला था हमें वो 1981 में मिला था अमेरिका में।
जी।
हम अगले ही साल, हम 40 साल हो जाएंगे एड्स को आए हुए।
जी।
अभी जैसे कोरोना काल चल रहा है, एक साल भी होने को ही है कोरोना के लिए, ये भी एक तरह की वैश्विक महामारी है।
हम्म।
40 साल होने के उपरांत भी जो लज्जा है समाज में, जो बात करने में हिचक है, आज भी हम देख रहे हैं कि टेस्टिंग में लोग काफ़ी पीछे हैं। वो एक कोई दुर्घटना के शिकार रहते हैं, कोई ऐसे व्यवहार से सम्मिलित हैं, लेकिन वो जांच में पीछे रहते हैं। इसी उपलक्ष्य में हमारा एड्स दिवस आता है दिसंबर में। हम उस उपलक्ष्य में यही हमारा जागरूकता अभियान चलता है पूरा महीना। हम चाहते हैं कि हम समुदाय के बीच में जाके, हम ना कि स्वास्थ्य गलियारों में ही सीमित रहें, हम समुदाय के बीच में जाके, लोगों के बीच में जाके उनकी जागरूकता बढ़ाएं।
अमूमन हमने साथ में ये भी देखा है कि जैसे जैसे जागरूकता बढ़ती है, युवा वर्ग है जो ज़्यादा इसकी चपेट में है, क्योंकि उसके पास जानकारी अधिक है, उसकी उत्तेजना, उसकी रचनात्मक मानसिकता के वजह से वो किसी ऐसी लपेट में है, तो अगर जागरूकता रहेगी तो वो जांच में आगे आते हैं। जांच ही इसका बचाव है।
जी।
हाँ जी।
Balkar Singh जी, आप काउंसलर हैं एड के हिसार डिस्ट्रिक्ट के। जैसा सर ने कहा कि लोगों में हिचकिचाहट है, आज भी लोग खुल के बात नहीं कर पा रहे हैं। और एक चीज़ और मैं यहाँ कहना चाहूँगी कि पहले जो धारणा थी एड्स के बारे में वो ये थी कि इससे जो ज़्यादा प्रभावित होते हैं बच्चे या युवा वर्ग होता है, लेकिन आजकल मुझे लगता है कि वो धारणा कहीं ना कहीं बदल चुकी है। तो क्या कहेंगे आप, खासकर ग्रामीण इलाकों की मैं बात करूँ जहाँ जागरूकता का कोई भी एस्पेक्ट हो सर, जागरूकता का अभाव है कंपैरिजन टू सिटीज़, तो आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल सही बात है जी। कोई भी बीमारी या महामारी आए शहर में उसका बहुत जल्दी अच्छे तरीके से प्रचार प्रसार होता है तो लोग जानकारी ले लेते हैं, स्वास्थ्य सुविधाएं भी है। और गांव के अंदर क्या है कि वो जब मैसेज जाता है, अधूरा मैसेज जाता है, लोग पूरी तरह समझ नहीं पाते और उसको ज़्यादा लोग महत्व नहीं देते उस चीज़ को कि ये तेरे लिए स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
और गांव के अंदर सबसे जो ज़्यादा मैं समस्या मानता हूँ ये कि, कि संगठित समूह कम है, जैसे युवा क्लब है या कोई प्रोग्राम गांव में ज़्यादा किया जाए, सूचना के साधन, सूचना के साधन के साथ ग्रामीण जो परिवेश के लोग हैं वे किसी बीमारी को ज़्यादा स्वास्थ्य के प्रति इतने जागरूक नहीं इतने शहर के लोग हैं।
सूचना के साधनों की कमी है। जी।
दूसरा क्या होता है, वे छोटी छोटी बीमारी को अपने लेवल पर लोकल डॉक्टर से ले लिया या हफ्ता में ख़त्म हो जाएगी, इस तरह की बात रखते हैं।
जी।
जबकि एच आई वी एड्स जैसी बीमारी है, ये यदि घेर लेती है तो फिर आदमी एक तरह से शरीर से कंडम हो जाता है। और हमारा फोकस भी यही है कि ग्रामीण इलाकों में जैसे आउटरीच एक्टिविटी करते हैं, ये होता है कि गांव में मेन जगह पर जाए, क्लब के साथ प्रोग्राम किया जाए या कोई संस्था इनवाइट किया जाए, इस तरह के कार्यक्रम ग्रामीण क्षेत्र में चला रहे हैं।
जी। डॉक्टर साहब, जैसे कि इन्होंने बताया कि सूचना के साधनों की कमी है, लेकिन अब जैसे जैसे हम आगे की ओर बढ़ रहे हैं सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन भी बढ़े हैं, लेकिन बात यहाँ आती है कि आप उन सूचना के जो सोर्सेज हैं, साधन हैं, उनका इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं। हेल्थ रिलेटेड अगर आपकी प्रॉब्लम्स हैं उनका इस्तेमाल कर रहे हैं कहीं या नहीं, नहीं कर रहे हैं। सर, एक चीज़ जो मेन सवाल है, कई बार एजुकेटेड जो सोसाइटी है उसको भी नहीं पता होता, is there any difference between HIV and AIDS?
हाँ जी। हाँ।
AIDS और एचआईवी में कोई अंतर है सर?
अंजू जी, ये बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। ये मूल सवाल है, ये बहुत अंतर है इसमें, क्योंकि हम देख रहे हैं कि अगर हमारी जागरूकता ग्रामीणों तक चली गई है, वो जांच में आगे भी आ रहे हैं, तो जांच जो है, लेबोरेटरी है, वो एक पीड़ित आदमी को एचआईवी पॉजिटिव या एचआईवी रिएक्टिव घोषित करती है, लेकिन उसकी मानसिकता, उसके परिवार के सदस्य उसको एड्स की शक्ल में देखते हैं।
जी।
वो ये मानते हैं कि ये तो एक तरह का, जैसे हम कहिए, ब्लैंक चेक है या एक डेथ सेंटेंस है।
जी।
लेकिन मैं यहाँ फ़र्क आपको बताना चाहूँगा, जब हम एचआईवी शब्द का उच्चारण करते हैं तो इससे तात्पर्य है ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, क्योंकि इसकी शब्दावली में वायरस है तो एचआईवी जो है वो खाली और सिर्फ एक विषाणु है। अगर कोई एचआईवी रिएक्टिव अगर हम किसी को बताते हैं तो ये मान लिया जाता है कि उसके खून में खाली उस वायरस की पुष्टि हुई है, एड्स नहीं है।
जी।
ना तो ये उसका समानार्थक शब्द है, ना ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, ये बिल्कुल अलग है। तो एड्स क्या हुआ?
जी।
एड्स हुआ जी एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। अगर मैं हिंदी में इसको और विस्तार से बात करूं तो ये एक बीमारियों का समूह है। एचआईवी जो विषाणु है ये हमारे रोग प्रतिरोधक शरीर की क्षमता को कम करता है।
जी।
आठ से दस साल लग जाते हैं अगर कोई ट्रीटमेंट के ऊपर नहीं है, उसको एचआईवी रिएक्टिव है, दस सालों के बाद उसको अन्य सरल बीमारियां जकड़ लेती हैं।
जी।
उस बीमारियों के समूह को आप एड्स कहेंगे। तो एड्स तो ऐसी अवस्था है, एक बीमार वाली अवस्था है जो दस साल के बाद आएगी। अगर वो शुरू में एचआईवी रिएक्टिव है तो वो कतई एड्स नहीं है, एड्स से कोसों दूर है। हमारे जो अवेयरनेस, जो जागरूकता अभियान का यही मूल मंत्र है कि आप जल्दी से जांच कराएं और इसकी जो ट्रीटमेंट है वो है एआरटी, एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी, वो भी निःशुल्क सभी को मिल रही है।
जी।
अगर वो जल्दी से जल्दी एआरटी से जुड़ जाता है, एड्स से बहुत दूर रहेगा। तो यही भ्रांतियां हम दूर करना चाहते हैं कि अगर आप एचआईवी हैं, सामने आइए, जांच करवाइए, ट्रीटमेंट से जुड़िए।
जी जी।
एड्स तक तो हम आपको नहीं पहुंचने देंगे। ऐसी इतनी बीमारी तो आ गई है, हालांकि क्योर नहीं अभी आया है, लेकिन बचाव इतना है कि आप एड्स तक नहीं पहुंचेंगे।
जी जी। जी, सावधानी में बचाव है।
बिल्कुल।
तो डॉक्टर साहब, आपका कहने का मतलब ये है कि बीमारी छुपाने से नहीं, बताने से दूर होगी।
बताने से।
तो एचआईवी का एक बहुत बड़ा जो डाउट था आपको, वो आम जनता में है सर, बहुत से मैक्सिमम पॉपुलेशन में ये है कि एचआईवी का शब्द, एचआईवी शब्द जहां सुना तो लोग ऑटोमेटिकली ये परसेप्ट कर लेते हैं कि एड्स है उनको, तो ये जो कि बिल्कुल गलत है।
हाँ जी, एड्स है, हाँ जी,
डॉक्टर साहब ने कहा कि अगर एचआईवी रिएक्टिव है तो आप अपनी जांच ज़रूर कराएं, एड्स से बचा जा सकता है।
बचा जा सकता है।
Balkar Singh जी, जैसे कि गांव की हम बात कर रहे थे, आपने कहा कि युवा क्लब जो है उनकी कमी है, तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि जो अवेयरनेस कैंपेन की आपने बात कही कि जागरूकता अभियान जगह-जगह लगाए जाने चाहिए गांव-गांव तक, क्योंकि वहाँ जो है ये डिफरेंस बिल्कुल भी नहीं समझते सर लोग, तो पंचायतों का किस प्रकार का सहयोग होना चाहिए?
हाँ जी, हाँ जी।
आप लोग जैसे ये काउंसलर, एज ए काउंसलर आप काम कर रहे हैं, तो क्या पंचायतों की तरफ से इस तरह का कोई ऑफर आपके पास आता है या आपने कभी ऐसा प्रयास किया हो, किसी पंचायत से संपर्क किया हो?
जी बिल्कुल, यदि गांव की सरकार देखा जाए या वेलफेयर के कार्यक्रम का जो मेन उद्देश्य देखा जाए पंचायत का होता है।
जी।
पंचायत अपने गांव के लोगों के प्रति जिम्मेदार है और चाहे तो कितना ही उनके उत्थान के लिए काम कर सकती है। और हेल्थ की बात रही, आपने जैसे मैं आपको बता दें, युवा क्लब नहीं पंचायतों के साथ भी हमारी बात होती रहती है।
जी।
सरपंचों की ट्रेनिंग हुई थी, उसमें एक टॉपिक होता है एच आई वी एड्स का। हर साल हम उसमें लेक्चर देने के लिए, बताने के लिए जाते हैं।
और उनको कैंप लगाने के लिए प्रेरित करते हैं, भाई आप संपर्क करिए, मोबाइल नंबर लीजिए, कोई भी हेल्थ का कार्यक्रम रखे तो हम इनवाइट करिए। जैसे रक्तदान शिविर है, आमतौर पर हर गांव में तकरीबन लग ही जाते हैं, तो भी हमारा काउंसलर जाता है वहाँ एच आई वी के बारे में बताता है, क्योंकि युवा पूछ भी लेते हैं।
हम्म, हम्म।
और कंपेन की बात, बात करें गांव की, आप ये मान के चलिए कि जितने ढाबे होते हैं, माइग्रेंट एरिया होते हैं, इंडस्ट्रियल एरिया होते हैं, जितने ईंट भट्ठे होते हैं, टोल प्लाजा है, हमने हर की पॉइंट जहाँ पर लोग, प्रवासी लोग, गांव के लोग इकट्ठे लोग काम करते हैं, हर जगह हम जाते हैं।
हम्म, हम्म।
ट्रक यूनियन है, टेम्पो यूनियन है, क्योंकि गांव से लोग आते हैं, टेम्पो यूनियन या माइग्रेंट लोग आते हैं, ट्रक यूनियन में आते हैं, फैक्ट्री में काम करने के लिए गांव से पॉपुलेशन आती है, कम पढ़ी लिखी होती है कई बार।
जी।
तो हमने गांव से लेके शहर तक हर जगह जहां हमारी अप्रोच होती है। और ये हम आज भी कहते हैं, कोई भी पंचायत, कोई भी क्लब, कोई भी संस्था हमारे से संपर्क करके एच I we का जांच और परामर्श कैंप लगवा सकते हैं।
जानकारी ले सकते हैं। जी। डॉक्टर साहब, टेक्निकल एस्पेक्ट की अगर हम बात करें तो आपने कहा कि जब एचआईवी की पुष्टि होती है तो तभी से जो है एड्स रिएक्टिव, मतलब एड्स की शुरुआत मानी जाती है। तो क्या कहेंगे कि जो मेन सिम्टम्स हैं एड्स के वो क्या हैं और कारण, रीजंस आपको क्या लगते हैं उसके पीछे?
हाँ जी, ऐसा है जी, जैसे हमने यहाँ तक अभी बात करी कि एचआईवी है अगर किसी के खून में उस विषाणु की पुष्टि होती है, अगर उसके खून में पुष्टि, अ, टेस्ट का रिएक्टिव है, पॉजिटिव है, तो हल्के शुरुआती लक्षण हो सकते हैं।
जी।
उसमें गला खराब रह सकता है, हल्का बुखार रह सकता है, पेट में दर्द रहेगा, एक दो दस्त रहेंगे, हल्के कभी-कभी चमड़ी पे चकत्ते आएंगे या गांठ पड़ेगी। ये एक फ्लू की तरह रहता है। अगर पकड़ में आए तो ठीक है, ज़्यादातर ये मिस हो जाता है। उसके बाद एक विंडो पीरियड की अवस्था है। विंडो पीरियड एक शुरुआती तीन माह से ले तीन हफ्ते से लेके एक छः महीने तक की अवस्था है। इसमें जांच में नेगेटिव आएगा, यानी कि उसके खून में तो विषाणु चल रहा है, लेकिन अगर लेबोरेटरी में जांच करेंगे तो वो जांच में नेगेटिव आएगा, तो इसके कोई लक्षण भी नहीं है।
जी।
तो ये एक, एक मानिए धोखे वाली स्थिति है, लेकिन उसको सिर्फ अपने एक पुराने व्यवहार से पता चल पाएगा। इसके छह महीने बाद उसको एक दोबारा टेस्ट लेना चाहिए जिसमें वो एचआईवी पॉजिटिव आएगा। लेकिन यहां तक पहुंचते पहुंचते एचआईवी वायरस का कोई लक्षण नहीं रहेगा। आठ से दस साल तक बगैर लक्षण की अवस्था चलेगी, एसिम्टोमेटिक स्टेज बोलते हैं हम। दस सालों के बाद एड्स की शुरुआत हो सकती है, उसकी अपने शरीर की रचना के ऊपर है। शुरुआती जो एड्स के लक्षण हैं उसमें एक महीने तक लगातार या रुक रुक कर अगर बुखार रह रहा है, एक महीने तक उसको लगातार या रुक रुक कर दस्त बने हुए हैं, उसको कमजोरी है, दस प्रतिशत उसकी पिछले तीन महीनों में वजन में गिरावट है, या उसको क्षय रोग टीबी, टीबी भारत में अगर बात करें, टीबी से अगर जकड़ में आ गया है तो उसको एचआईवी का इशारा मिलता है।
जी।
या अन्य जो अवसरवादी लक्षण है इसमें वो है, इसमें कैंडिडल इन्फेक्शन है, एक, एक सफेद झिल्ली बन जाती है जीभ पे, एक और हर्पीज ज़ोस्टर खाज और खुजली की बीमारी है।
जी।
ये कुछ मुख्य लक्षण है जिसमें एचआईवी की पुष्टि हो सकती है, इशारा मिलता है। रही बात फैलने की, चार मुख्य कारण हैं एचआईवी के संक्रमण के। सबसे पहले असुरक्षित यौन संबंध।
जी।
अगर कोई दंपति या कोई ऐसा मेरा भाई इसमें सम्मिलित है तो उसका खतरा है एचआईवी का। फिर है असुरक्षित सुइयों का यूज करना। जितने भी नशा करने वाले सुइयों से हैं वो एक समूह में बैठते हैं, अगर उसमें एक भाई को पहले से एचआईवी है और उसी सुई से बाकी लोग समूह में नशा कर रहे हैं तो एचआईवी संक्रमण का बहुत बड़ा खतरा है फैलने का। तीसरा रहेगा इसका रक्त से। रक्त में भी काफ़ी 90% चांसेस हैं अगर किसी को बगैर टेस्ट किए हुए रक्त की इकाइयां अगर चढ़ती हैं। और चौथा जो इसका कारण है वो गर्भवती माँ से। अगर गर्भवती माँ पॉजिटिव है एचआईवी तो उसके नवजात बच्चे में आने में काफ़ी संभावना है कि वो एचआईवी पॉजिटिव पैदा होगा।
जी। तो बलकार जी, जैसा डॉक्टर साहब ने ये जो सिम्टम बताए हैं, बुखार आना या एक दो दिन दस्त भी, लूज मोशन भी हो सकते हैं, आपको क्या लगता है कि जैसे जनरली आम तौर पर गांव की मैं अगर बात करूं, इस तरह के डॉक्टर साहब जो सिम्टम आते हैं तो हम नॉर्मली उसको लेते हैं कि मौसम चेंज हो रहा है या कुछ खा लिया होगा, तो आप अगर इस तरह की समस्या किसी गाँव में जाते हैं, देखते हैं, तो क्या आपके पास कितनी क्यूरीज आती हैं एज ए काउंसलर कि जिनको आप जांच करने की सलाह देते हो, जांच करवाओ जी, क्या हो सकता है आपको सिम्टम?
जी।
डॉक्टर साहब ने बताया कि इस तरह के लक्षण आते हैं आमतौर पर। ये लक्षण यदि आदमी समझ जाए तो समझ जाता है, जांच करानी चाहिए। आमतौर पर हम गांव के अंदर जाते हैं तो क्या होता है कि वे जो बीमारी होती है सभी तरह की बताते हैं, डॉक्टर साहब ये ठीक कर दिए, ठीक कर दिए। फिर हम काउंसलिंग में ये पता करते हैं कि आपका पिछले छः महीने का, एक साल का, दो साल का चार कारण है, इनमें कोई ऐसा रिस्क रहा है तो आपको जांच करानी चाहिए। क्योंकि सबसे जो मेन यदि बीमारी को हम ढूंढें तो काउंसलिंग के माध्यम से ढूंढ सकते हैं।
हम्म।
हम गांव के अंदर ग्रुप काउंसलिंग करते हैं, उनको बताते हैं एचआईवी क्या है, इसके लक्षण क्या है, कैसे बचा जा सकता है। और बड़ी क्यूरी होती है जब चर्चा करते हैं कि डॉक्टर साहब इसका कोई इलाज भी है कि बीच में बोल देते हैं लोग।
हम्म, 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 हम्म।
और यदि किसी को लगता है कि मेरी बॉडी में इस प्रकार का कोई वायरस है या मैं पिछले छः महीने एक दो साल के अंदर कहीं ऐसी जगह गया हूँ जहाँ चांस हो सकते हैं, तो बहुत जल्दी पूछते डॉक्टर साहब इसका, बहुत से लोग रिप्लाई कर देते कोई इलाज नहीं इसका, क्या फायदा डॉक्टर साहब, अपने आप ही रिप्लाई करते हैं।
लक्षण है, जी, जी। जी, जी।
तो हम बड़ा धैर्य से उसकी बात सुनते हैं, उनको बताते हैं देखो आप लंबी ज़िंदगी जी सकते हैं, अच्छी ज़िंदगी जी सकते हैं, शर्त यह है कि आप पहले जांच कराए, निर्भीक होकर जांच कराए और हमारे संपर्क में रहिए, डॉक्टर के संपर्क में रहिए, आप दवाई नियमित लिए तो आप अच्छी ज़िंदगी सामान्य आदमी की तरह जी सकते हैं। और इसमें एक, एक जो मैं मानता हूँ कि इस बीमारी के अंदर किसी कारण से लगी हो, सबसे खास बात है आमतौर पर शुगर बीपी यदि किसी को है तो खाना पीने में परहेज करता है, कहता है कि मुझे चाय मीठी नहीं, मीठा नहीं खाना।
तो इसमें यदि बंदे को कोई किसी प्रकार की खाने में दिक्कत नहीं है तो खाने को बंदे आराम से नॉर्मल जो खाना खाता है वो खाना खा सकता है।
जी।
और यदि और किसी को आपको बताए पता नहीं लगता उसका, उसको खुद को पता है, काउंसलर को पता है, हम भी भूल जाते हैं क्योंकि बहुत से लोग आते हैं।
हम्म हम्म।
तो एक मान के चलिए कि हम उसको विश्वास दिलाते हैं कि आपकी सारी बात गुप्त रखी जाएगी, आपका पूरा इलाज गुप्त होगा, पूरा इलाज फ्री होगा। तो लोग इस आश्वासन पर जांच करने के लिए आगे आते हैं। और हम मान के चलिए जहां भी हम कैंप लगाते हैं, जितने लोग होते हैं उसमें से नब्बे परसेंट लोग सहमत हो जाते हैं जांच कराने के लिए।
जी।
और ये बड़ा अच्छा पहलू है कि लोग सहमत हो जाते हैं, तो कम से कम ये फिर जांच कराएगा तो कहीं बात भी करेगा, परिवार में जाके जांच कराई है तो उसके मित्र ही मोटिवेट होते हैं, या तेरे जांच कराई तो हमें भी जांच करानी चाहिए थी।
हम्म हम्म हम्म।
यदि आगे कैंप लगता है उसके मित्र साथी जो समूह के लोग हैं वे हौसले से आते हैं, कहते कोई बात नहीं, मेरे साथी ने करा तो हम कराने में कोई दिक्कत नहीं।
जी। जी, यानी कि लोगों में कहीं ना कहीं जागरूकता का जो स्तर है वो बढ़ रहा है।
ये बात।
बढ़ रहा है। हाँ जी,
डॉक्टर साहब, जैसा अभी बलकार जी बता रहे थे कि लोग एकदम से रिएक्ट करते हैं कि इसका इलाज नहीं है, अपने आप ही जवाब देते हैं कि इसका कोई इलाज नहीं है।
हाँ जी,
तो सर प्रिकॉशनरी तो हाँ आप लोग बात करते ही रहते हैं, सिविल हॉस्पिटल की तरफ से हमेशा निर्देश आते रहते हैं कि इस इस चीज़ में ये ये सावधानी बरतनी चाहिए। लेकिन सर मैं उपचार की बात करूंगी, प्रॉपर उपचार। मान लो कि कोई एचआईवी पॉजिटिव है और एड्स के लेवल तक पहुंच चुका, आपने एक पीरियड बताया था कि उस विंडो पीरियड, वो विंडो पीरियड क्रॉस कर चुका है, उसके बाद कितनी उम्मीद रखे एक पेशेंट?
हाँ अंजू जी, मैं यहाँ बताना चाहूँगा जो एड्स की परिभाषा है उपचार नहीं है। आज की अवस्था में हम इक्कीसवीं सदी में हैं, मैं ये कहूँगा भूल का कोई उपचार नहीं है।
जी।
आप यूं ना समझिए कि एड्स का उपचार नहीं है, अगर किसी से भूल हुई है उसका तो देखिए कोई उपचार नहीं है।
जी जी।
यही हमारा मेन जागरूकता अभियान है कि आप अपनी भूल को अंदर से स्वीकारें और स्वेच्छा से, जैसे हमारे काउंसलर श्री बलकार जी ने बताया कि हमारे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, गांव में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खुले हुए हैं, वहां पे निःशुल्क एड्स की जांच होती है।
हम्म हम्म।
गोपनीयता तरीके से उसकी आइडेंटिटी को गोपनीय रखा जाता है और सूचित अनुमति से ही जांच करी जाती है।
जी।
निःशुल्क है, आपकी गोपनीयता से जांच हो रही है, उस जांच में आपका परामर्श भी हो रहा है। अगर आप रिएक्टिव पाए जाते हैं तो आपको कैसे उस बीमारी की तैयारी करनी है, कैसे अपने आसपास के घर के सदस्यों से तैयारी करानी है और उसको नज़दीकी एआरटी सेंटर पे जोड़ा जाता है। उपचार की जहां बात आई है, जब वो एआरटी सेंटर पे जुड़ जाता है, औसतन भारत में मानिए पैंसठ साल अगर एक बाशिंदे की औसतन उम्र है, एड्स के मरीज हम देख रहे हैं, अगर वो जल्दी से जल्दी जांच में सामने आए, जल्दी से जल्दी एआरटी पे जुड़ रहे हैं, वो भरपूर एक बिल्कुल स्वस्थ जिंदगी जी रहे हैं बगैर किसी कोई अन्य लक्षण के बीमारी के।
जी।
उपचार अगर इसको उस दिशा में दे ना देखा जाए, आप जागरूक रहें, आप जांच से जुड़ें और जल्दी से जल्दी एआरटी के संपर्क में आएंगे तो आप एक भरपूर, इसमें कोई भी और कोई भी बंदिश नहीं है, कोई डाइट की बंदिश नहीं है, आप एआरटी से जुड़े हुए हैं तो ये वो उपचार के बराबर का ही है।
जी।
हाँ जी,
सर, आज हम एक और पेंडेमिक से गुजर रहे हैं और अगर वो पूरे विश्व को एक साथ इफेक्ट कर रहा है <clears throat> अगर मैं बात करूं एड्स की तो आपको क्या लगता है कि जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है वो इंडिया में किस जगह किस टाइप के लोग जो है इससे ज़्यादा इफेक्टेड होते हैं?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ हाँ जी। हाँ जी, जैसे हम देख रहे हैं कि एक पेंडेमिक है, एक वैश्विक महामारी है, कोरोना है, उसने तो जैसे हर तबके को जकड़ रखा है। एड्स में हम इसको कहते हैं हाई रिस्क ग्रुप।
आपने इम्यूनिटी की बात की थी कि इसमें भी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है और हम कोरोना काल में भी यही कह रहे हैं कि हमें अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाना है, तो ऐसे में मुझे लगता है इनडायरेक्टली दोनों चीज़ें में हम लाभ उठा सकते हैं।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। बढ़ाना चाहिए। हाँ जी, लाभ उठा सकते हैं।
जी।
ये तो सामने से दिख रहा है कोरोना, तो वैश्विक महामारी दोनों ही है। एड्स जो है वो आपके एक व्यवहार की कहीं चूक से ज़्यादा आप अफेक्ट होते हैं।
हम्म हम्म।
तो जो इसकी वैश्विक महामारी सामने आई है, जैसे हम कोरोना में देख रहे हैं, एड्स का जो अभियान है हमारा वो भी यही अभियान है कि इसकी जागरूकता बढ़ेगी।
हम्म।
जागरूकता के लिए जैसे हमारे बलकार जी ने बताया कि हम समुदाय के बीच में जाके कुछ हमारे प्रोग्राम कर रहे हैं। जो मैं बात कर रहा था उच्च जोखिम या हाई रिस्क ग्रुप है, उसमें हमारे फीमेल सेक्स वर्कर हैं, यौनकर्मी महिलाएं हैं, हमारे समलैंगिक हैं जो जो हमारे होमोसेक्सुअल्स हैं, हमारे हमारे विपरीत लिंगी हैं, प्रवासी मजदूर हैं, या लंबी दूरी के जो ट्रक चालक हैं, परिचालक हैं, ये कुछ हमारा आबादी का तबका है जो ज़्यादा रिस्क पे है।
जी। जी।
हम इनके बीच में जाके, हम इनके व्यवहार को परिवर्तन करके, जीवन शैली को परिवर्तन करते हुए इनको हौसला देते हैं, प्रोत्साहित करते हैं कि हमारी जो जांच में जुड़े, आईसीटीसी लैब में जुड़े, परामर्शकर्ता और जांचकर्ता दोनों समुदाय के बीच में बैठ के एक कैंप की तरह वहां आयोजन करते हैं, इनके व्यवहार को, इनके जीवन को समझते हैं और इनको हौसला देते हैं कि वो जांच में शामिल आए।
जी।
क्योंकि हमारा प्रयास रहता है कि अगर इनमें से हम कोई पकड़ लेते हैं जांच में, उनको एआरटी पे जोड़ देते हैं, तो जल्दी से जल्दी हमारी जो बाकी स्वस्थ आबादी है उनमें संक्रमण को हम काफी कम कर सकते हैं।
जी। हम्म। जी। बलकार जी, एक और सवाल आपसे कि जैसे कि अवेयरनेस की बात कर रहे थे, जागरूकता की, आपने कहा कि युवा क्लब होने चाहिए, एनजीओज भी कहीं ना कहीं अपनी इच्छा से उसमें काम करती हैं, जुड़ती हैं, आप लोगों को सहयोग देती हैं।
हम्म।
क्या आपको लगता है एज ए काउंसलर ये जो एड्स के बारे में जागरूकता की ज़रूरत है वो स्कूल, कॉलेज या विश्वविद्यालयों में ज़्यादा होनी चाहिए कि, तो क्या आपको कभी ऐसा लगा कि इनको सम्मिलित किया जाना चाहिए? डॉक्टर साहब, आप भी इस सवाल का जवाब दे सकते हैं।
हाँ जी। हाँ हाँ जी, हाँ जी अंजू जी, ये बड़ा अच्छा आपने सवाल किया है।
जी।
जो युवा वर्ग है नया देखने में आया है कि 35% जो नए केस हैं वो 18 से 25 साल की उम्र में मिल रहे हैं।
हम्म। जी।
तो इनके बीच में पहुंचने के लिए हमने गांव स्तर पर रेड रिबन क्लब की व्यवस्था करी हुई है।
हम्म।
अगर जिला हिसार की बात करें तो मेरे पास यहाँ पे जिला हिसार में 16 महाविद्यालयों में, दो विश्वविद्यालयों में, हाँ जी, और 10 हमारे आईटीआई कॉलेजेस शामिल हैं।
जी। हम्म।
इनमें हमने दो नोडल टीचर्स लिए हुए हैं, इनको एचआईवी की बेसिक जानकारी की ट्रेनिंग दी हुई है, और चार हर एक कॉलेज से वॉलंटियर बच्चे लिए हुए हैं जो स्वेच्छा से इस ट्रेनिंग में शामिल हुए हैं। तो बच्चों के बीच में रह के अन्य साथी अगर किसी रिस्क में है तो वो इनकी जानकारी को और मजबूत करते हैं।
क्योंकि सर मुझे लगता है कि यूथ में जब तक हेजिटेशन रहेगी कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो सकती।
हाँ जी।
अगर आप यूथ को साथ लेके चलते हैं तो आधी जो प्रॉब्लम है, समस्या है, वो मुझे लगता है हल अपने आप हो जाती है।
हाँ। हाँ जी।
डॉक्टर साहब, एक और अहम सवाल कि जैसे मैंने कहा था कि शुरू में ही लोग कतराते हैं इससे बात करने के बजाय, और कई बार लोग के साथ एक दूसरे के साथ भेदभाव वाला व्यवहार भी समाज में होता है कि अगर किसी को पता लगता है ये एचआईवी उसको अछूत मानते हैं।
हाँ जी। जी जी। हाँ जी।
तो ऐसी जो मनोस्थिति है, एक पेशेंट है मान लो, उसके साथ अगर इस तरह का भेदभाव हो रहा है तो वो कहाँ जाए सर, क्या करे?
हाँ जी, इसके लिए मैं बताना चाहूँगा कि एड्स के यहाँ पे यहाँ हमारे पास है एच I V AIDS act आया है 2017 में, रोकथाम एवं नियंत्रण अधिनियम।
जी।
ये एक दोहरे लाभ की तरह है।
हम्म, हम्म।
इसमें जो हमारे लोकल सिविल सर्जन है वो एक लोकपाल की भूमिका में है।
जी।
अगर कोई एचआईवी पीड़ित अगर वो अपने आप को महसूस कर रहा है कि मानसिक तरीके से वो प्रताड़ित है, कहीं उसको सार्वजनिक स्थान पे, कहीं उसको शैक्षणिक स्थान पे, कहीं उसको कार्यस्थल पे कहीं भेदभाव है, तो वो एक सीधी एप्लीकेशन हमारे सिविल सर्जन महोदय को देगा। ना तो उसको कोई आरटीआई लगाने की जरूरत है, ना सीएम विंडो पे जाने की जरूरत है।
जी।
उसकी अर्जी प्रार्थी के बाद उसका जांच करी जाएगी। और यहां तक मैं बताना चाहूंगा दर्शकों को कि इसमें तीन महीने से एक दो साल तक का कारावास की सजा है, एक लाख तक का जुर्माना है।
जी।
तो ये पीड़ित के लिए एक बहुत बड़ा मानसिक उसको एक हथियार है कि उसकी कोई देख में है।
जी।
और दूसरा ये समाज के लिए भी एक तरह का काम करता है कि आपको डर है कि आप उस अधिनियम के नीचे पेट में तो नहीं आ जाएंगे।
जी, जी।
तो ये एच I V AIDS अधिनियम 2017 बहुत ही अच्छा नियम आया है हमारे एड्स पीड़ित भाइयों के लिए।
जी सर, समय का अभाव है लेकिन सवाल बहुत सारे हैं, लेकिन फिर भी अंत में हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि एड्स के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए सरकार प्रयासरत है, ये आपका डिपार्टमेंट भी प्रयासरत है, आम लोगों को सरकार और मैं स्वास्थ्य विभाग के अलावा आम लोगों को क्या करना चाहिए, कैसी उम्मीद रखते हैं आप?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि इसका एक अंजू जी एक टोल फ्री नंबर है एक शून्य नौ सात।
जी।
सभी सुनने वाले दर्शक इसको नोट करें। जो एक शून्य नौ सात पे अगर आप अपनी बातचीत को कहीं साझा नहीं कर सकते, पीयर एजुकेटर से, काउंसलर से, अपने साथियों से, ये निःशुल्क है। 24 घंटे सातों दिन लैंडलाइन से या मोबाइल से एक शून्य नौ सात मिलाइए। और प्ले स्टोर पे एंड्रॉयड पे एक ऐप है नेको एड ऐप, आप इन दो पद्धतियों से अपनी जानकारी साझा कर सकते हैं। जांच से जुड़ें और जल्दी से जल्दी एआरटी से सामने आए।
जी। तो दर्शकों, डॉक्टर साहब ने जैसा कि कहा कि जांच से जुड़े, अपनी समस्या को छुपाएं नहीं बल्कि बताएं, तभी आप उसका समाधान समय पर कर सकते हैं। एड्स जैसी महामारी को हम हरा सकते हैं, पूरे विश्व को एड्स से मुक्त कर सकते हैं। तो अपना सहयोग कीजिए समाज के साथ, सरकार के साथ और स्वास्थ्य विभाग के साथ। इसी उम्मीद से हम आपसे विदा लेते हैं। एक नए विषय के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी। सर, आप दोनों हमारे कार्यक्रम में आए, बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया, शुक्रिया जी, शुक्रिया।